ओम शांति। पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, बाप आए हैं कांटों को फूल बनाने। बाप का प्यार कांटों से भी है तो फूलों से भी है। कांटों को ही फूल बनाने की मेहनत करते हैं। गीत प्रश्न क्वेश्चन है, जिन बच्चों में ज्ञान की धारणा होगी उनकी निशानी सुनाओ। आंसर, वह कमाल करके दिखाएंगे। वह अपना और दूसरों का कल्याण करने के बगैर रह नहीं सकते। तीर लग गया तो नष्टो मोहा बन रूहानी सर्विस में लग जाएंगे। उनकी अवस्था एक रस अचल अडोल होगी। कभी कोई बेसमझी का काम नहीं करेंगे, किसी को दुख नहीं देंगे, अवगुण रूपी कांटों को निकालते जाएंगे। ये है धारणा स्वरूप बच्चों की निशानियाँ। ओम शांति। यह तो बच्चे जानते हैं बाप बड़ी लीवर घड़ी है, बिल्कुल एक्यूरेट टाइम पर कांटों को फूल बनाने आते हैं। सेकंड भी कम जास्ती नहीं हो सकता, जरा भी फर्क नहीं पड़ सकता। यह भी मीठे मीठे बच्चे जानते हैं कि इस समय है कलयुगी कांटों का जंगल, <clears throat> तो फूल बनने वाले को यह महसूसता आनी चाहिए कि हम फूल बन रहे हैं। पहले हम सब कांटे थे, कोई छोटे कोई बड़े, कोई बहुत दुख देते हैं कोई थोड़ा। अब बाप का प्यार तो सब में है। गायन भी है कोटों में कोई, फिर कहते हैं तेरे कांटों से भी प्यार, फूलों से भी प्यार। पहले <coughs> किससे प्यार है? जरूर कांटों से प्यार है। इतना प्यार है जो मेहनत कर उनको कांटों से फूल बनाते हैं। आते ही हैं कांटों की दुनिया में, इसमें सर्वव्यापी की बात नहीं हो सकती। एक की ही महिमा होती है, महिमा होती है आत्मा की। जब आत्मा शरीर धारण कर पाठ बजाती है, श्रेष्ठाचारी भी आत्मा ही बनती है तो भ्रष्टाचारी भी आत्मा ही बनती है। आत्मा शरीर धारण कर जैसे जैसे कर्म करती है, उस अनुसार कहा जाता है यह कुकर्मी है और यह सुकर्मी है। आत्मा ही अच्छा व बुरा कर्म करती है। तो अपने से पूछो, सतयुगी दैवी फूल हों व कलयुगी आसुरी कांटा हों, कहाँ सतयुग और कहाँ कलयुग, कहाँ डीटी कहाँ डेविल, बहुत फर्क है। कांटे जो होते हैं वह अपने को फूल कह न सकें। फूल होते हैं सतयुग में, कलयुग में होते नहीं। अब यह है संगम युग। जब तुम कांटे से फूल बनते हो, टीचर लेसन देते हैं, बच्चों का काम है उनको रिफाइन कर बताना। उसमें यह भी लिखो कि अगर फूल बनना चाहते हो तो अपने को आत्मा समझो और फूल बनाने वाले परम पिता परमात्मा को याद करो, तो तुम्हारे अवगुण निकल जाएंगे और तुम सतो प्रधान बन जाएंगे। बाबा निबंध देते हैं, बच्चों का काम है करेक्ट कर छपाना। तो सभी मनुष्य सोच में पड़ जाएं, ये पढ़ाई है। बाबा तुम्हें बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ाते हैं। उन स्कूलों में तो पुराने वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ाई जाती है, नई दुनिया की हिस्ट्री ज्योग्राफी तो कोई जानते ही नहीं। तो यह पढ़ाई भी है, समझानी भी है। कोई छीछी काम करना ये बेसमझी है। फिर समझाया जाता है ये विकारी काम दुख का नहीं करना है। दुख करता सुख करता बाप की महिमा है ना। <clears throat> यहाँ तुम भी सीख रहे हो तो किसी को भी दुख नहीं देना है। बाप शिक्षा देते हैं, सदैव सुख देते रहो। यह अवस्था कोई जल्दी नहीं बनती। सेकंड में बाप का वर्षा तो ले सकते हो, बाकी लाइक बनने में टाइम लगता है। समझते हैं बेहद के बाप का वर्षा है स्वर्ग की बादशाही। तुम समझाते भी हो कि परलौकिक बाप से भारत को विश्व की बादशाही मिलती है। पहले मिली थी, अब फिर मिल रही है। तुम सब विश्व के मालिक थे। यह तो अभी बच्चों को अंदर में खुशी होनी चाहिए। कल की बात है, कल भारत स्वर्ग था, आज फिर बन रहा है, कल फिर बन जाएगा। कल, आज और कल की बात है। जब तुम स्वर्ग के मालिक थे, बाबा कहते कल की बात है जब तुम स्वर्ग के मालिक थे। मनुष्य कह देते लाखों वर्ष, कहाँ एक एक युग की आयु लाखों वर्ष भी कह देते हैं। कहाँ सारे कल्प की आयु पाँच हजार वर्ष है, तो बहुत फर्क है ना। ज्ञान का सागर एक ही बेहद का बाप है, उनसे दैवी गुण धारण करने चाहिए। ये दुनिया के मनुष्य दिन प्रतिदिन तमो प्रधान बनते जाते हैं, जास्ती अवगुण सीखते जाते हैं। आगे इतनी करप्शन, एडल्ट्रेशन, भ्रष्टाचार नहीं था, अब बढ़ता जाता है। अभी तुम बाप की याद के बल से सतो प्रधान बनते जा रहे हो। जैसे उतरते हो फिर जाना भी ऐसे ही है। पहले तो बाप मिला, उसकी खुशी होगी, कनेक्शन जुटा, फिर है याद की यात्रा। जिसने जास्ती भक्ति की होगी उनकी जास्ती याद की यात्रा होगी। बहुत बच्चे कहते हैं बाबा याद ठहरती नहीं। भक्ति में भी ऐसे होता है, कथा सुनने बैठते हैं तो बुद्धि और और तरफ भाग जाती है। सुनाने वाला देखता रहता है, फिर अचानक पूछते हैं हमने क्या सुनाया, तो बाहर हो जाते हैं, मूंझ जाते हैं। कोई झट बताएंगे, बुद्धि एकाग्र होगी, ध्यान से सुन रहे होंगे तो झट बताएंगे, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो बाबा ने कहा कोई झट बताएंगे, सब तो एक जैसे होते नहीं। भले यहाँ बैठे हैं परंतु धारणा कुछ भी नहीं। अगर धारणा होती तो कमाल कर दिखाते। वह अपना दूसरों का कल्याण करने बिना रह नहीं सकते। भल किसी को घर में बहुत सुख है, महल, मोटरें आदि हैं, परंतु एक बार तीर लग गया तो बस। पति को कहेंगे हम यह रूहानी सर्विस करना चाहते हैं, परंतु माया बड़ी ज़बरदस्त है, करने नहीं देती। मोह है ना। इतने महल, इतने सब कैसे छोड़े? अरे यह इतने सब पहले जो भागे, बड़े बड़े लखपति करोड़पति घर की थी, सब छोड़ कर के चली आई। यह तकदीर दिखाती है, इतनी ताकत नहीं है छोड़ने की। दोनों बातें बाबा ने बताई, ना तो तकदीर में है और आत्मा में वो ताकत भी नहीं है छोड़ने की। रावण की जंजीरों में जकड़े हुए हैं, यह है बुद्धि की जंजीरें। तो बाप समझाते हैं, अरे तुम स्वर्ग के मालिक पूज्य बनते हो। बाप गारंटी करते हैं 21 जन्म तुम कभी बीमार नहीं पड़ेंगे।
एवर हेल्दी 21 जन्मों तक रहेंगे। तुम भल रहो पति के पास, सिर्फ उनको उनकी छुट्टी लो। <coughs> सॉरी, तो मैं पवित्र बनूंगी <coughs> और बनाऊंगी। ये तुम्हारा फर्ज है बाप को याद करना, जिससे अपार सुख मिलते हैं। याद करते करते तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएंगे। कितनी समझ की बात है। शरीर पर भरोसा नहीं है, बाप का तो बन जाओ। उन जैसी प्यारी वस्तु और कोई है ही नहीं। बाप विश्व का मालिक बनाते हैं, कहते हैं जितना चाहो उतना सतो प्रधान बनो, तुम अपार सुख देखेंगे। बाबा स्वर्ग का द्वार इन नारियों से खुलवाते हैं। माताओं पर ही ज्ञान का कलश रखा जाता है। बाबा ने माताओं को ही ट्रस्टी बनाया है। सब कुछ तुम माताएं ही संभालो, इनके द्वारा कलश रखा ना। फिर उन्होंने लिख दिया, सागर मंथन किया, अमृत का कलश लक्ष्मी को दिया। अभी तुम जानते हो बाबा स्वर्ग का द्वार खोल रही हैं, तो क्यों ना हम बाबा से वर्षा लें, क्यों ना विजय माला में पिरोए जाएं। महावीर बने तो बेहद का बाप बच्चों को गोद में लेते हैं। किस लिए? स्वर्ग का मालिक बनाने के लिए। एकदम कांटों को बैठ शिक्षा देते हैं, तो कांटों पर भी प्यार है ना, तब तो उनको फूल बनाते हैं। बाप को बुलाते ही हैं पतित दुनिया पतित शरीर में। निर्वाण धाम छोड़कर <clears throat> यहाँ आओ तो बाप कहते हैं ड्रामा अनुसार मुझे कांटों की ही दुनिया में आना पड़ता है, तो ज़रूर प्यार है ना। बिगर प्यार फूल कैसे बनाएंगे? अभी तुम कलयुगी कांटे से सतयुगी देवता सतो प्रधान विश्व के मालिक बनो। कितना प्यार से समझाया जाता है। कुमारी फूल है, तब तो सब उसके चरणों में गिरते हैं। वह जब कांटा पतित बनती है तब सबको माथा टेकना पड़ता है। तो क्या करना चाहिए? फूल का फूल रहना चाहिए। कन्याएं अगर सुन रही हैं, क्या बनना चाहिए? फूल का फूल ही बनना चाहिए।
एवर फूल बन जाएंगे। कुमारी तो निर्विकारी है ना, भल जन्म विकार से लिया। जैसी सन्यासी जन्म तो विकार से ही लेते हैं ना, शादी कर फिर घर बार को तलाक देते हैं, उन्हें फिर महान आत्मा कहते हैं। कहाँ वह सतयुग के महान आत्मा विश्व के मालिक और कहाँ यह कलयुग के। तब बाबा ने कहा है, प्रश्न लिखो, कलयुगी कांटे ही सतयुगी फूल हो, कलयुगी कांटे हो या सतयुगी फूल हो, भ्रष्टाचारी हो या श्रेष्ठाचारी हो। यह है भ्रष्टाचारी दुनिया, जबकि रावण का राज्य है। कहते हैं आसुरी राज्य राक्षस राज्य है, परंतु अपने को कोई समझते थोड़ी हैं। अब तुम बच्चे युक्ति से प्रश्न पूछते हो, तब वह आप ही समझते हैं, बरोबर हम तो कामी क्रोधी लोभी हैं। प्रदर्शनी में भी ऐसे लिखो तो उनको फीलिंग आई कि मैं तो कलयुगी कांटा हूँ। अभी तुम फूल बन रहे हो, बाबा तो एवर फूल है, वह कभी कांटा नहीं बनते, बाकी सब कांटे बनते हैं। वह फूल कहते हैं तुमको भी कांटे से फूल बनाता हूँ, तुम मुझे याद करो। माया कितनी प्रबल है, तो क्या तुमको माया का बनना है? बाप तुमको अपनी तरफ खींचते हैं, माया अपनी तरफ खींचती है। यह है पुरानी जूती। आत्मा को पहले नई जूती मिलती है, फिर पुरानी होती है। इस समय सब सजनियाँ नहीं, बाबा कहते इस समय सब जूतियाँ सतमो प्रधान हैं, मैं तुमको मखमल का बना देता हूँ। वहाँ आत्मा प्योर होने के कारण शरीर भी मखमल का होता है, नो डिफेक्ट। यहाँ तो बहुत डिफेक्ट हैं, वहाँ के फीचर्स तो देखो कितने सुंदर हैं, वो फीचर तो यहाँ कोई बना न सके। अब बाप कहते हैं हम कितना ऊंच बनाते हैं। घर गृहस्थ में कमल समान पवित्र बनो और जन्म जन्मांतर की जो कट चढ़ी हुई है उनको निकालने के लिए योग अग्नि है। इसमें सब पाप भस्म हो जाएंगे और तुम पक्का सोना बन जाएंगे। खाद निकालने की युक्ति <coughs> बहुत अच्छी बताते हैं। मामी कम याद करो, तुम्हारी बुद्धि में ये ज्ञान है। आत्मा भी बहुत छोटी है, बड़ी हो तो इसमें प्रवेश कर ना सके, कैसे करेगी? आत्मा को देखने के लिए डॉक्टर बहुत माथा मारते हैं, परंतु देखने में नहीं आते। साक्षात्कार होता है, परंतु साक्षात्कार से तो कोई फायदा नहीं होता। समझो, तुमको बैकुंठ का साक्षात्कार हुआ, लेकिन इससे फायदा क्या? <clears throat> बैकुंठवासी तो तब बनेंगे जब पुरानी दुनिया खत्म हो। इसके लिए तुम योग का अभ्यास करते हो। तो बाप समझाते हैं, बच्चे पहले कांटों से प्यार होता है, सबसे जास्ती प्यार का सागर बाप है। तुम बच्चे भी मीठे बनते जाते हो। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ भाई भाई को देखो तो क्रिमिनल ख्यालात बिल्कुल निकल जाएंगे। <coughs> भाई बहन के संबंध से भी बुद्धि चलायमान होती है, इसलिए भाई भाई को देखो। वहाँ तो शरीर ही नहीं जो भान आए या मोह जाए, परम धाम में कोई शरीर ही नहीं। तो बाप आत्माओं को ही पढ़ाते हैं, तो तुम भी अपने को आत्मा समझो। ये शरीर विनाशी है, इनसे थोड़ी दिल लगानी है। सतयुग में इससे प्रीत नहीं होती। मोहजीत राजा की कथा भी सुनी। बोला आत्मा एक शरीर छोड़ जाकर दूसरा लेगी, पार्ट मिला हुआ है, मोह क्यों रखें? इसलिए बाबा भी कहते हैं खबरदार रहना, अम्मा मरे बीबी मरे तो हलवा खाना, और कोई रास्ता ही नहीं है सतो प्रधान बनने का। पुरुषार्थ से ही विजय माला का दाना बनेंगे। पुरुषार्थ से जो चाहे सो बन सकते हैं। बाप तो समझाते हैं जितना पुरुषार्थ कल्प पहले किया होगा वही करेंगे। बाप तो है ही गरीब निवाज, दान भी गरीबों को ही दिया जाता है। बाप खुद कहते हैं मैं भी साधारण तन में आता हूँ, ना गरीब ना साहूकार। तुम बच्चे ही बाप को जानते हो, बाकी सारी दुनिया तो सर्वव्यापी कह देती है। बाप ऐसा धर्म स्थापन करते हैं जो वहाँ दुख का नाम भी नहीं रहेगा। भक्ति मार्ग में मनुष्य आशीर्वाद मांगते हैं, यहाँ तो कृपा की कोई बात ही नहीं। माथा किसको टेकेंगे? बिंदी है ना। बड़ी चीज हो तो माथा भी टेकें, छोटी चीज को माथा भी नहीं टेक सकते। हाथ किसको जोड़ेंगे? ये भक्ति मार्ग की निशानियां सब गुम हो जाती हैं। हाथ जोड़ना भक्ति मार्ग ही हो जाता है। बहन भाई हैं, घर में हाथ जोड़ते हैं क्या? बच्चा मांगते हैं वारिस बनाने के लिए, बच्चा मालिक ठहराना, इसलिए बाप बच्चों को नमस्ते करते हैं। बाप तो बच्चों का सर्वेंट है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, <coughs> विनाशी शरीर से दिल नहीं लगानी है, मोहजीत बनना है। प्रतिज्ञा करो कि कोई भी शरीर छोड़े हम कभी रोएंगे नहीं। सेकंड पॉइंट, बाप समान मीठा बनना है, सबको सुख देना है, किसी को भी दुख नहीं देना है। <clears throat> कांटों को फूल बनाने की सेवा करनी है, अपना और दूसरों का कल्याण करना है। वरदान, शुभ चिंतन द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करने वाले शुभ चिंतक भव। स्पष्टीकरण, सदा समर्थ रहने के लिए सिर्फ दो शब्द याद रखो, शुभ चिंतन और शुभ चिंतक। शुभ चिंतन से नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन कर सकते हो। शुभ चिंतन और शुभ चिंतक, इन दोनों का आपस में संबंध है। अगर शुभ चिंतन नहीं तो शुभ चिंतक भी नहीं बन सकते। वर्तमान समय इन दोनों बातों का अटेंशन रखो, क्योंकि बहुत सी समस्याएं ऐसी हैं, लोग ऐसे हैं जो वाणी से नहीं समझते, लेकिन शुभ चिंतक बन, डायरेक्शन दो तो बदल जाएंगे। <coughs> स्लोगन, ज्ञान रत्नों से गुणों और शक्तियों से खेलो, मिट्टी से नहीं। ज्ञान रत्नों से गुणों और शक्तियों से खेलो, मिट्टी से नहीं। अव्यक्त इशारा, जहाँ मधुरता है वहाँ ही पवित्रता है। बिना पवित्रता के मधुरता आ नहीं सकती। तो सदा मधुर रहने वाले सेवा के निमित्त भल अलग-अलग स्थानों पर रहते हो, लेकिन मन तो मधुबन में ही रहता है ना। मधुबन अर्थात मधुरता संपन्न। कभी बच्चों पर व कार्य व्यवहार में आते आपस में क्रोध तो नहीं करते हो? कोई कैसा भी हो, अनजान बच्चा हो या बड़ा हो, लेकिन ज्ञान से ही उस समय अनजान है ना। अनजान के ऊपर कभी क्रोध नहीं किया जाता, रहम किया जाता है। ओम शांति।